गुड इवनिंग फ्रेंड, नए प्लान के साथ आपके सामने पुनः उपस्थित हैं। तो आज हम चर्चा करेंगे plot size 70 feet by 30 feet के लिए तैयार किए गए प्लान पर। इसमें थ्री बी एच के का दो इकाई का प्रावधान किया गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसे यहाँ से लेकर के यहाँ तक 70 फीट है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक 30 फीट है। फ्रंट ये नीचे 70 फीट में रोड है ये, और इस जगह से आप एंट्री ले रहे हैं। ग्राउंड लेवल से प्लिंथ हाइट दो फीट छः इंच ऊपर रखा हुआ है और इस जगह पर सात फीट की चौड़ाई में एक कोलैप्सिबल गेट का प्रावधान किया गया है। और यहाँ से आप सीधे सामने में स्टेयर केस देख ही रहे, आगे बढ़ते हैं तो ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पर जाते हैं। और इधर लेफ्ट और राइट में दो थ्री बी एच की की इकाई है। तो चलिए पहले इसको देखते हैं, फर्स्ट इकाई को। तो इसमें जैसा कि मैंने कहा ये थ्री बी एच के का प्लान है। तो एक बेडरूम यहाँ है, दूसरा यहाँ और तीसरा यहाँ, जिसमें इस बेडरूम का साइज ऐसे टेन फीट है और ऐसे एलेवन फीट है, जबकि दूसरे बेडरूम का यहाँ इसका साइज ऐसे एलेवन फीट है और ऐसे नाइन फीट सिक्स इंच है। इसमें भी एक सेल्फ का प्रावधान किया गया है जो कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक चार फीट है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक फीट नौ इंच है। और यहाँ पर देखिए एस दूसरा सेल्फ, इसका भी डेप्थ एक फीट नौ इंच रखना है और यहाँ पर डी का साइज रखा हुआ है three feet six inch by seven feet का। इस बेडरूम में दो खिड़की है, एक यहाँ और एक यहाँ। ये खिड़की का साइज है three feet by four feet six inch, जबकि डब्लू टू का साइज है five feet by four feet six inch का। और ये ओपन टू स्काई है, एक्सक्लूडिंग वॉल थिकनेस यहाँ से लेकर के यहाँ तक टू फीट वन इंच आ रहा है। उसके बाद में इस दोनों बेडरूम के बीच में एक टॉयलेट का प्रावधान किया गया है, कॉमन टॉयलेट का, जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक फाइव फीट सिक्स इंच है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक सिक्स फीट है। इसके पीछे एक कट है, ऐसे फाइव फीट सिक्स इंच और ऐसे थ्री फीट सिक्स इंच का। और इस टॉयलेट में पीछे एक two feet six inch by one feet three inch के वेंटिलेटर का प्रावधान किया गया है। इस बेडरूम में एक खिड़की यहाँ है और एक यहाँ, दोनों खिड़की का साइज वही है three feet by four feet six inch का। उसके बाद में सामने में देखिए ये खूबसूरत सा हॉल है, इसका साइज बहुत ही अच्छा है। यहाँ से लेकर के यहाँ तक सोलह फीट ग्यारह इंच है, जबकि यहाँ से लेकर करके यहाँ तक ग्यारह फीट नौ इंच आ रहा है। सॉरी, यहाँ भूल बस नाइन्टी इंच अंकित हो गया है। एक्चुअली ये एक एलेवन फीट नाइन इंच ही है। और इस साइड में कुकिंग प्लेटफॉर्म का प्रावधान किया गया है, जो कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक एट फीट सिक्स इंच है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक थ्री फीट एट इंच है, और ये देखिए बीच में यहाँ से यहाँ तक चार फीट छः इंच है। इसमें आप यहाँ या यहाँ एक सिंक का प्रावधान करें और इस हॉल में यहाँ पर एक खिड़की का प्रावधान किया गया है, जिसका साइज रखा हुआ है four feet by four feet six inch का। इस जगह पर भी डी का प्रावधान किया गया है, जिसका size as it is three feet six inch by seven feet है। यहाँ पर भी, यहाँ और यहाँ भी। इस बेडरूम में एक टॉयलेट अटैच कर दिया गया है, जिसका साइज है ऐसे सेवन फीट और ऐसे थ्री फीट सिक्स इंच। इधर एक वेंटिलेटर का प्रावधान किया गया है, जिसका साइज रखना है two feet one inch by one feet three inch का। और फ्रेंड ये देखिए एक सेल्फ इस जगह पर बनता है। आप इसमें चाहें तो मूर्ति वगैरह रख सकते हैं, जो कि आपको यहाँ हॉल में खुल रहा है। इसका डेप्थ है एक फीट सात इंच और जबकि ये यहाँ से यहाँ तक तीन फीट छः इंच में है। और ये लास्ट बेडरूम यहाँ देखिए आगे वाला, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ट्वेल्व फीट सिक्स इंच है, जबकि यहाँ से लेकर के यहाँ तक टेन फीट है। इसमें एक खिड़की का प्रावधान इधर किया गया है, जिसका साइज है four feet by four feet six inch का। और इस साइड में भी एक सेल्फ का प्रावधान किया गया है, फोर फीट ऐसे है और ऐसे वन फीट नाइन इंच रखा हुआ है। और इसी का मिरर इमेज इधर है। यहाँ पर भी तीन बेडरूम, एक कॉमन टॉयलेट, एक टॉयलेट इस बेडरूम से अटैच है, यहाँ पर सेल्फ है। सभी कुछ एज it is है, जैसा कि इधर देख रहे हैं वैसा ही इधर है। और फ्रेंड ये आगे में प्रोजेक्शन निकला हुआ है फाइव फीट, यहाँ से लेकर के यहाँ तक फाइव फीट है, जो कि फर्स्ट फ्लोर में आकर करके आपका यहाँ ये बाहर निकला रहेगा कैंटिलीवर के थ्रू। सीट आउट के रूप में इसको व्यवहार में ला सकते हैं। बालकनी है ये। और इसमें देखिए इस पोर्शन में यहाँ एक डब्लू थ्री का प्रावधान किया गया है, three feet by two feet का। ये किचन में यहाँ पर कुकिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर और आगे यहाँ आप देख ही रहे हैं, ये इधर सेटबैक एरिया यहाँ से लेकर करके यहाँ तक में दिया हुआ है। जहाँ जहाँ पर देखिए यहाँ यहाँ और यहाँ पर कट है, कट का साइज दर्शा दिया गया है। और इसमें ये स्टेयरकेस दो फ्लाइट में बटा हुआ है, दोनों फ्लाइट की चौड़ाई तीन फीट छः इंच है। ट्रेड की चौड़ाई यहाँ पर रखा हुआ है दस इंच, जबकि राइजर छः इंच है। यदि आप चाहें तो इसको ठीक इस जगह से आप अगर स्टेयरकेस को अगर शुरू करेंगे तो एक दो स्टेप के बाद में यहाँ सफिशियंट जगह पर बचेगा, जिसमें आप एक कॉमन टॉयलेट प्रोवाइड कर सकते हैं दोनों फ्लैट के लिए, आउटसाइडर के लिए। और फ्रेंड एक चीज़ इसमें और किया जा सकता है, अगर आप ग्राउंड फ्लोर में सिर्फ पार्किंग रखना चाहते हैं तो वो भी हल्का फुल्का बदलाव के बाद में किया जा सकता है, कोई ख़ास परेशानी उसमें नहीं होगी। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है। ऐसे इस प्लान पर आप जी प्लस टू तक आसानी से बना सकते हैं। सभी स्टिफनर्स को दर्शा दिया गया है। आउटर वॉल जहाँ जहाँ पर थिक है वो टेन इंच का है, और जहाँ ये देख रहे हैं पतली दीवार है ये फाइव इंच थिक में, जबकि इसमें प्लिंथ तक सभी दीवार को आपको दस इंच की मोटाई में लाना है। प्लिंथ के ऊपर ये पाँच इंच दस इंच ये ऐसे होगा। यहाँ पर देखिए इस जगह और इस जगह पर तीन इंच रखा हुआ है, तो ये प्लिंथ के ऊपर लाना है, प्लिंथ तक सभी वाल को दस इंच रखना है। तो फ्रेंड यही था आज का प्लान। मिलते हैं अगले दिन नए प्लान के साथ। Thank you, good night.